हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे आप सभी का। आज हम लोग बात करेंगे RPF//SUB-INSPECTOR की salary के बारे में। यदि आप railway में आरपीएफ के SUB-INSPECTOR बन जाते हैं तो आपका salary क्या रहेगा, ग्रेड पे क्या रहेगा, आज हम सभी इस चीज़ के बारे में बात करेंगे। आज की ये वीडियो आप सभी को बहुत ज़्यादा मोटिवेट करने वाली है और ये वीडियो देखने के बाद मैं चैलेंज कर सकता हूँ कि आप लोग सभी 100% जो हैं मोटिवेट हो जाएंगे। ये जो salary slip आपको दिखाई दे रहा है ये 2023 का salary slip है। इसमें RPF//SUB-INSPECTOR के बारे में मैंने बनाया है और इसको देखने के बाद आप लोगों को ये मालूम हो जाएगा कि अगर आप पहली बार आरपीएफ बनते हैं तो आपका जो सिलेक्शन है लेवल 6 में यानी कि 4200 ग्रेड पे में आपका होने वाला है। और 4200 ग्रेड पे की जो बेसिक पे होती है आप लोगों को दिखाई पड़ रहा होगा 35,400 रुपये। ये भी बहुत अच्छा बेसिक पे है, ये 35,400 जो है। और 35,400 में जो डीए आपका बनता है 42%, चौदह हज़ार आठ सौ अड़सठ रुपये हैं। और ये जो डीए है 35,400 का 42% है, चौदह हज़ार आठ सौ अड़सठ रुपये। और इसके बाद जो है नेक्स्ट एचआरए होता है, तो ये एचआरए जो डिवाइड है अलग-अलग सिटी में, एक्स वाई और जेड। हम लोग बात कर रहे हैं जेड सिटी है ना, जो सबसे लो होता है, उसमें आपका एचआरए है इकतीस सौ छियासी रुपये है एचआरए आपका। अगर आप क्वार्टर लेंगे तो ये एचआरए आपको नहीं मिलेगा और क्वार्टर नहीं लेने पर ये आपको मिलने वाला है। जिसमें नेक्स्ट है आपका टीए, ट्रांसपोर्ट अलाउंस, दो हज़ार पाँच सौ छप्पन रुपये। और ये है एक राशन मनी अलाउंस होता है जो आरपीएफ को मिलता है, अड़तीस सौ तीस रुपया। ये 30 दिन का होता है। ये सबको टोटल करने के बाद आपकी टोटल पे हो जाती है 59840, यानी कि उनसठ हज़ार आठ सौ चालीस रुपये। और ये है आरपीएफ की ग्रॉस salary और इतना ही मिलता है। और अगर आगे वो नाइट ड्यूटी करते हैं या तो कुछ एनएच में ड्यूटी करते हैं तो वो नेशनल हॉलीडे अलाउंस उनको अलग से दिया जाता है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेशन साबित हुई होगी। और नेक्स्ट वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।